गुड मार्निंग स्टुडेंस तुडें वी विल कंटीन्यू आर प्रेवेस वीडियो एंड टुडेंग वी विल स्टार्ट फ्रम क्वेशन नंबर सिक्सुडेंस मैंने आपके लिए क्वेशन नंबर फाय तक पूरे सॉलूशन के साथ आपको सॉल करवाया और दिखाया कि कै कैसे हमें एवरेज निकालना है मीन फाय करना है और कैसे हमें अरत्मेटिक मीन भी फाय करना है तो स्टुडेंस हमने जू भी अविटक पढ़ा है वो मैंने इसमें आपको फिफ तक पूरा करके प्रैक्टिकली शो किया है एंदिस एक्सराइज एक्सराइज नमबर 3.1 वी यह कंपलिटेट तिल फिफ्थ क्वेस्टिन नाओ आज मैं आपको 6, 7, 8 और 9 यह आपको ओरली इस क्वेस्टिन में क्या पूछा गया है वो बताऊंगा एंद स्टुडेंस आपको यह क्वेस्टिन्स अपने नोटबूक में खुद करना है यह आपका होमवक है स्टुडें यह आपको एंद स्टुडेंस यह वाजुज क्वेस्ट त क्वेस्टरिए एंद स्टुडेंस यह था इस विए टूलि इस्टिन नादी अपको भूलिए फ नाइको 5, 7, 8, 8, 7, 8, 6, 9, 8, 9, 8, 9, 8, 9, 9, 8, 9, 8, 9, 8, 9, 9, 8, 9, 11, 10, 11, 11, 9, 11, 12, 11, 13, 12, 13, 13, 13, 14, 15, 15, 25, 18, 11, 12 find the highest and the lowest marks obtained by the students range of the marks obtained mean marks obtained by the group okay students इसमें आपको यह बताए जा रहा है कि एक group है बच्चों का जिसमें जिन्होंने मिलकर science का एक test दिया है test है 100 marks का और बच्चों ने 85, 76, 90 और ऐसे गरके अपने हिसाब से marks obtained किये हैं तो उसका सबसे पहला सब question यह है कि आपको यह find करना है कितना highest मिला है कितना lowest मिला है marks बच्चों को students हमने question solve किया था या हमने उस पे एक observe किया था हमने solve किया है यहाँ पर question number two यहाँ पर हमने मैंने आप देख सकते हैं कि question number two का sub question one which number is the highest which number is the lowest तो हमने वहाँ पर tabular form में इस तरीके से कुछ table बनाया था not exactly like this एसा exactly नहीं हमने solve किया था solution मैंने आपको दिखाया था so आपको उस तरीके से पहले इस marks को students के हिसाब से like आपको पहले एक table बनाना है जहाँ पर आप लिखोगे student one student two three four जितने हैं उतने इसमें one two three four five six seven eight nine ten okay 10 students है इसमें आप 10 students के students one two three four रखके आप लिखेंगे उसके सामने आप किसने कितना marks obtained किया है यह लिखेंगे tabular form में जैसे question number two में हमने कहता ठीक उसी तरीके से और फिर उसमें यह देखेंगे कि कौन सा student ने सबसे highest mark लाया है so as we can see in the question सबसे highest mark 95 है और lowest है 39 so students highest होगा 95 और lowest होगा 39 आपको पहले tabular form में इसको convert करना है properly data को organize करना है and after organizing the data you have to write which is the highest and the lowest marks as per the organized data फिर में फाइंड करना है range तो range कैसे find करते है students range का formula है the difference between the highest and the lowest observation give us an idea of the range मतलब हमें ऐसा करना है कि जो सबसे highest number है like 95 और जो लोएस है 80 39 actually sorry 39 है इन दोनों को minus करना है मतलब 95 में ज़े 39 को minus करना है और जो भी आता है उसका answer वो हो जाएगा हमारा range so range मैंने आपको बदा दिया अब है mean mean हम कैसे find करेंगे entire group का जितने भी marks है उसको पहले हम add करेंगे और जो भी answer आता है उसको हम divide by जितने number of students है उससे divide कर देंगे students आपको उससे divide करना है फिर जो answer आएगा वो होगा हमारा mean mean marks obtained by the group तो यह हो गया हमारा question number six seven है the enrollment in a school during six consecutive years was as follow 6 साल का data दिया गया है कि school ने कितने बच्चों ने enrollment लिया अब हमें उसका mean find करना है तो जितना भी data आपको दिया गया है उसको add करो जो भी sum आता है उसको divide by six कर दो six क्यों करेंगे इस लिए के मारे पास six years का consecutive years का data है तो आपको mean मिल जाएगा अब है eighth the rainfall in mm यानि की millimeter in a city on seven days of a certain week was recorded as follow किसी शहर में कितनी बारिश हुई वो भी mm में millimeter में एक certain week में लब 7 दिन में वो यहाँ पर बताया गया है हमें इसका range find करना है सबसे highest कब था Friday को और lowest कब था Monday और Thursday को जो zero था यानि के बर साथ हुई ही नहीं तो आपको 20.5 को 0.0 को 20.5 में से minus कर देना है जो answer आएगा वो होगा हमारा range जिसका मतलब होता है कि lowest को highest में से minus कर दो आपका answer मतलब कि range हमारा आ गया फिर है mean mean when करने के लिए इन सबको पहले आपको add करना है और divide by seven करना है आ गया आपका mean how many days was the rainfall less than the mean rainfall के अब आपका जो mean आया है students याफे confused मत हुए इसको ध्यान से पढ़िये आपको यह पूछा जा रहा है कि कितने दिन थे हफते में जब बारिश जो हमारा mean आया है आपने जब add किया divide by आपने उसको seven किया तो जो answer आयेगा कितने दिन हफते में ऐसे थे जब उससे कम बारिश हुई यानि जो mean आया है उससे कम बारिश हुई तो जितने भी दिन होंगे वो आपको वहाँ पर लिखने है फिर question number nine है the height of ten girls were measured in cm यानि के centimeter and the results are as follow 10 लड़कियों का height है यहाँ पर cm में अब हमें find करना है what is the height of the tallest girl इसमें से जो सबसे tallest girl है उसका height क्या है तो पहले अब अभी है इसे भी हमें question number two and question number six की तरह पहले organize करना है कि 10 girls थी girl one girl two girl three और उनके सामने उनका height लिखना है इन cm फिर उसमें आपको find करना है कि सबसे tallest कौन है तो यहाँ जैसे मुझे दीख रहा है question में तो 151 cm height की एक लड़की है वो है सबसे highest सबसे सबसे छोटी कौन है इसमें हाइट में वो है 128 cm in cm height की लड़की आपको बताना है कि कौन से properly पर डेटा को organize करना है और उसके बाद इसको solve करना है फिर है what is the range of the data तो जो highest है यानि 151-128 जो भी answer आता है वो अपना range है फिर है what is the mean height of the girl girls actually तो जितना data दिया गया है उसको पहले add करो और divide by 10 करो आपका answer आ गया how many girls have heights more than the mean height मतलब mean height मान लो कि आपका इसका कुछ भी आता है average आप एक से मान लो कि 100 आया तो अब 100 से कितनी लड़कियां ज्यादा हाइट रखती हैं मतलब 100 cm जो 100 आपका मीन आया और लड़कियों का height है वह 128 130 131 151 एक्जेंपल ऐसा सब कुछ है तो जितनी लड़कियां है उस मीन से जितनी भी ज्यादा height की लड़कियां है उनको आपको गिनना है और count करने के बाद आपको लिखना है इस cancer यह होगा तो students यह तो रहा हमारा exercise 5 exercise 3.1 और अब हम आगे एक new topic कवर का रहते हैं मोड का students मोड क्या है as we have said mean is not the only measure of a central tendency or the only form of representative value for different requirements from a data other measures of all tendencies are tendencies are used look at the following example यहां पर बता जा रहा है कि weekly demand यह जो example हम देख रहा है इसमें weekly demand है अलग-अलग shirt के size का एक shopkeeper ने उसका record रखा है और उसकी sizes है उसके पास बना नीचे लिखा हुआ है 90, 95, 100, 105, 110 cm का फिर इस record को उसने टेबुलर एक organized form में उसने convert किया और उसने पाया कि उसने कितना shirt बेचा है उसने वो भी उसमें लिखा तो अब उसको यह जानना है कि कौन सा stock बहुत ज्यादा बी कराया यानि कौन सा t-shirt कौन से size का t-shirt बहुत ज्यादा बी कराया और कितना stock उसको रखना चाहिए तो उसने क्या किया पहले mean find किया mean कैसा find करते हैं उसने जितने उसके पास shirt बेचर उसने उसको add किया और divide किया number of different sizes of shirt उसके पास जितना size उसने उसको उससे उससे divide कर दिया तो answer आया 21 अब है should he obtain 21 shirts of each size if he does so he will be able to cater to the needs of the customers the shopkeeper on looking at the record decided to procure shirts of size he decided to postpone the procurement of shirt of other because of their small number of buyers मतलब उसने mean find किया अब उसने कौन से size गद मंगवाया सिर्फ 100 और 105 cm वाला मंगवाया क्यों कि सबसे तरह selling वहां पर हो रहा है लेकिन average कितना है mean कितना निकला तो वो 21 shirts ही मंगवाएगा लेकिन मंगवाएगा कि इसमें जिसमें सबसे highest selling है 100 और 105 में बाकी को वो अभी ignore करेगा अब उसी के एक अलग example में हम देखते हैं थोड़ा और आगे चलके हम देखते हैं the owner of a ready-made shop says the most popular size of dress I sell is the size 90 cm observe that here also the owner is concerned about the number of shirts अब यहां पर यह बोला जा रहा है कि एक और शॉप की पता जैसे जो अपना ready-made dress बेस्ता था उसने बोला कि मेरे पास 90 cm का बहुत ही popular है भाई बिकता मेरा बहुत था माल यहां से बिकता है अब ओ भी concern है कि बाई कितने number का size का कितना मैं रखूँ और कितना बिका है मैं कितना रखूँ अब इसमें ऐसा किया उसने this is another representative value for the highest occurring event in a sale of size 90 cm this represent value is called the mode of the data इसमें अब ऐसा हुआ कि अब हमें find करना है mode नीचे example 4 में देखो mode of the given set of numbers यह number दिया है इसका हमें mode find करना है तो mode कैसे find होता है अब हमें नंबर को arrange करना आप तक हमना इसमें mean उसने निकाला लेकिन अब हम यहां क्या करें mode कर रहें तो mean और mode में क्या difference से यह यहां दिखाए दा रहा है mean टामने देख लिया अब mode arranging the number with same values together जो number दिये वह थे वह un-organized थे अब इससे organize किया है ऐसे कि जो one छोटा है तो one पहले लिखा उससे बढ़ा two है तो फिर two लिखा three बढ़ा तो three लिखा फिर four लिखा और अब इसमें यह देखा जा रहे कौन सा number कितने बार इसमें occur हुआ है कितने बार उसका frequency है जैसे कि one तीन बार है two four time है three one time है और four two time है तो mode का क्या मतलब होता है कि number of occurrence कि भाई यह two number जो है यह चार बार occur हुआ है सबसे highest तो यह हो जाएगा हमारा mode mode कुछ और नहीं है students mode सर्फ यह है कि कितने बार कोई चीज़ अकर हो रही है two number चार बर हुआ सबसे highest साथ वह हमारा बनकिया mode students इसको और clearly समझाने के लिए मैं अगले वीडियो में एक और अच्छे example के साथ आऊंगा और आपको यह clear कर दूंगा concept कि यह क्या होता है अगले वीडियो में I hope we will also start our exercise number four point sorry actually three point two yeah three point two so till then I hope आपने enjoy क्या होगा and you have must learn a lot in this session thank you